Hey everyone, I am Dr. Pawan Nagar and you are watching TCML and in this video मैं आपसे बात करूंगा Local Anesthesia के क्लिनिकल यूज के ऊपर कि ऐसे कौन-कौन से केस होते हैं जिनके अंदर हम Local Anesthesia को यूज करते हैं। एंड सबसे पहले मैं बात करूंगा Cataract की। एंड Cataract सर्जरी में हम क्या करते हैं कि जो कॉर्निया होती है इसके ऊपर इंसिजन देंगे एंड जो Cataract वाला लेंस है उसे यहाँ से निकाल देंगे एंड आर्टिफिशियल लेंस को फिर उसी इंसिजन के थ्रू, अ, जो हमारी आई है उसके अंदर डाल देंगे। ओवरऑल बात क्या है कि Cataract सर्जरी के अंदर हमें इंसिजन देना होता है कॉर्निया के अंदर। एंड कॉमन सी बात है भाई, अगर हम इंसिजन देंगे तो ऑफ कोर्स पेशेंट को पेन होगा एंड इसी पेन को ख़त्म करने के लिए, पेन रिलीफ करने के लिए हम क्या लगाएंगे, Local Anesthesia। मतलब कि मेरे पास ये क्या है, this is Proparacaine and ये क्या होता है, टॉपिकल Local Anesthesia। टॉपिकल क्यों बोला, क्योंकि इसे हम माउथ से नहीं खाएंगे, मतलब माउथ से नहीं देंगे, इसे हम इंजेक्शन के थ्रू नहीं देंगे। तो ओवरऑल वो एनेस्थीसिया जिन्हें हम आई पर, स्किन पर, म्यूकस मेम्ब्रेन पर लगाते हैं, तो वो सारे क्या होते हैं, टॉपिकल एनेस्थीसिया। ओके, इंजेक्शन वाले या फिर बोल दीजिए ओरल वाले नहीं आते किसके अंदर, टॉपिकल एनेस्थीसिया के अंदर। एंड आप अज्यूम कीजिए कि मेरे इस वाली आई की Cataract सर्जरी होनी है, तो डॉक्टर सबसे पहले क्या करेगा, Proparacaine की जो आई ड्रॉप है इसे ओपन करेगा। देखिए इसके ऊपर एकदम क्लियर मेंशन है, Proparacaine ऑप्थेल्मिक सॉल्यूशन, मतलब कि क्या है, this is eye drop. And इसकी टू टू थ्री ड्रॉप को कहाँ डालेगा, पेशेंट की आई के ऊपर। एंड जैसे ही पेशेंट की आई के ऊपर डालेगा तो पेशेंट की जो कॉर्निया है वह पूरी की पूरी एनेस्थाइज हो जाएगी। एंड then anaesthetise होने के बाद जो डॉक्टर है वह अब इजीली कॉर्निया के ऊपर इंसिजन दे सकता है और ड्यूरिंग इंसिजन पेशेंट को पेन भी नहीं होगा। तो ओवरऑल आप समझ गए होंगे कि Proparacaine ये क्या है, टॉपिकल एनेस्थीसिया। एंड किस में यूज करेंगे, Cataract सर्जरी में, और भी केस में यूज कर सकते हैं। ओके।